तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं कि Groww app से आप कैसे किसी IPO में apply कर सकते हैं। तो Groww app से IPO में apply करने के लिए सबसे पहले आपको Groww app ओपन कर लेना है। इसके बाद जो ये Groww app का इंटरफेस खुल जाएगा आपका एक्सप्लोर वाला, यहाँ इससे आप स्क्रॉल करके इसको थोड़ा नीचे जाएंगे। जैसे आप नीचे जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है एफ एन ओ, इंट्राडे और यहाँ पर दिया गया है IPO। तो इस IPO वाले सेक्शन में जैसे कि अभी दो IPO आए हैं, लॉन्च हुए हैं, ठीक है। तो आप तो यहाँ पे IPO वाले सेक्शन को ओपन करते हैं। यहाँ ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि इस समय दो IPO यहाँ पर आए हुए हैं, ठीक है। एमक्योर फार्मा का एक IPO आया हुआ है, दूसरा बंसल वायर इंडस का IPO आया हुआ है, ठीक है। तो आप इन दोनों में से किसी भी IPO में apply कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर IPO शो करता है और इस IPO के सामने यहाँ पर apply की बटन दिखती है, ठीक है। तो यहाँ पर apply की बटन करने के लिए यहाँ जिस भी IPO में आप apply करना चाहते हैं तो उस apply वाले बटन पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप डायरेक्टली apply कर सकते हैं। और इसके बाद इस अगर इस IPO के बारे में आप जानना चाहते हैं कि IPO की परफॉर्मेंस क्या है, कंपनी क्या है, कितना शेयर इसका प्राइस है, ठीक है, तो इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इस IPO के नाम पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि <clears throat> टोटल कितना रुपया लग सकता है, यहाँ पर तेरह हज़ार चार सौ चालीस रुपये लग सकता है। टोटल चौदह शेयर आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। यहाँ नीचे जाएंगे, यहाँ पर IPO को डिटेल दिया गया है। यहाँ ये IPO कब आया, तीन जुलाई से लेकर पाँच जुलाई के बीच में इसमें आप apply कर सकते हैं। और यहाँ पर प्राइस रेंज यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर नौ सौ साठ रुपये से लेकर एक हज़ार आठ रुपये तक इसका प्राइस रेंज है, ठीक है। इस प्रकार से इसका जो टोटल लॉट साइज है वो चौदह का लॉट साइज है, ठीक है। आप यहाँ से कंपनी की इशू साइज भी देख सकते हैं कि कंपनी कितने कैपिटल की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये उन्नीस सौ बावन करोड़ की कंपनी है, ठीक है। तो आप यहाँ से इस कंपनी का कैपिटल देख सकते हैं। इसके अलावा आप नीचे जैसे ही जाएंगे स्क्रॉल करके, तो नीचे यहाँ जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि जो सब्सक्रिप्शन रेट है वो क्या चल रहा है। तो इस पर आप सब्सक्रिप्शन रेट पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप देखेंगे कि जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल है वो कितना परसेंट लगाए हुए हैं, नॉन इंस्टीट्यूशनल कितने परसेंट पे लगाए हुए हैं, ठीक है। रिटेलर कितना परसेंट इन्वेस्ट किए हुए हैं, तो पाँच गुना रिटेलर यहाँ पर इन्वेस्ट किए हैं। एम्प्लॉयज़ इसके जो है वो कितना परसेंट इन्वेस्ट किए हैं, तो वो सात गुना इन्वेस्ट किए हैं, ठीक है। तो इस तरह से टोटल आप देखेंगे तो लगभग छब्बीस गुना, ठीक है। तो जितने की मतलब छब्बीस गुना के यहाँ ट्वेंटी सिक्स एक्स यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका मतलब ये होता है कि जितने लोगों को मिलना चाहिए ये शेयर उससे छब्बीस गुना ये ज़्यादा apply हो चुका है, ठीक है। छब्बीस गुना लोग ज़्यादा इस पर apply कर चुके हैं, यानी छब्बीस लोगों में से किसी एक व्यक्ति को ही ये शेयर मिलेगा, ठीक है। इसका, इसका IPO से अलॉट हो सकता है, ठीक। तो यहाँ पर संभावनाएं जो है वो काफ़ी कम हो जाती हैं। जितना अधिक ज़्यादा लोग यहाँ पर apply करेंगे तो उतना ही आपको IPO मिलने की संभावना कम होने लगती है, ठीक है। चूँकि IPO अच्छा होता है तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग apply करते हैं। तो चलिए यहाँ से आप ये सभी चीज़ें देख सकते हैं। तो जिसमें ठीक ठाक अगर ज़्यादा लोग इन्वेस्ट करते हैं, ज़्यादा लोग apply करते हैं, तो वो IPO अक्सर अच्छा माना जाता है और उसमें ये लिस्टिंग गेन होने के चांस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है।
और इसके अलावा आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर अबाउट कंपनी के बारे में देख सकते हैं, कंपनी किसकी है, कब की है, तमाम चीज़ें यहाँ पर आप डिटेल इसके बारे में पढ़ सकते हैं। तो ipo में आप अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आई, आई अप्लाई फॉर ipo करना है, ठीक है। अप्लाई फॉर ipo करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा, जब भी आप ipo में अप्लाई करते हैं तो आप कोशिश किया करिए कि जो इसका मैक्सिमम प्राइस है उसमें ही आप लेने का प्रयास किया करिए, ठीक है। इससे आपको ipo मिलने के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक हज़ार आठ रुपये का ये मैक्सिमम प्राइस है इसका, ऐड कट ऑफ प्राइस पर क्लिक करके यहाँ से आप कंटिन्यू कर देते हैं। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर आपका आई, आ, यू पी आई शो करने लगेगा। आप इसमें चूँकि आपने जब भी Groww app बनाए होंगे तो अपना यहाँ यू पी आई डाले होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी यू पी आई शो करने लगेगी। अगर यहाँ पर आपकी यू पी आई नहीं शो कर रही, यानी आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं, तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, आपकी जो भी यू पी आई I D हो उसे उस यू पी आई I D को यहाँ पर एंटर करके आप यहाँ पर अप्लाई फॉर ipo कर क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ अप्लाई फॉर ipo करते हैं तो यहाँ ipo रिक्वेस्ट चला जाता है, यानी कि जिससे आपने अप्लाई किया है, जिस यू पी आई I D को आपने डाला है, आपका फ़ोन पे हो चाहे गूगल पे हो या फिर भीम पे हो, वहाँ पर ये सर ipo की रिक्वेस्ट भेज दी जाती है, ठीक है। आप इस ipo रिक्वेस्ट को आप जितना जब भी मुश्किल से हमको लगता है कि एक दो मिनट या पाँच मिनट दस मिनट के अंदर ये ipo की रिक्वेस्ट आपके उस फ़ोन पे गूगल पे पे चली जाती है। वहाँ से जाकर आपको केवल उस ipo को अप्रूव करना होता है, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ लिखा गया है कि ipo request on Bhim before five P M five July, ठीक है। तो मेरा जो ipo रिक्वेस्ट है वो भीम पर, भीम पे पे भेज दिया गया है और मुझे ये पाँच बजे से पहले ही इस ipo को अप्रूव कर देना है। जो ipo रिक्वेस्ट मेरे भीम पे गया है उसको अप्रूव कर देना है, ठीक है। तो चलिए हम उसको अप्रूव कर देते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आपको। तो आप देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर ipo सक्सेसफुल लिख दिया है, यानी कि हमने जो है भीम पे पर जाकर उसे उस ipo रिक्वेस्ट को हमने अप्रूव कर दिया है। और अप्रूव करने के बाद यहाँ पर आपका ipo सक्सेसफुल यानी एप्लीकेशन सक्सेसफुल लिख देगा। इसका मतलब कि आपने सफलतापूर्वक अपने ipo में अप्लाई कर दिया है, ठीक है। अब हमको केवल वेट करना है, हम वेट करेंगे कि किस दिन अलॉटमेंट होगा। जिस तारीख को अलॉटमेंट होता है उस दिन उसी रात को आपको दस साढ़े दस बजे तक आपको पता चल जाता है कि आपको ipo अलॉट हुआ है या नहीं हुआ है। और अगर नहीं होता है तो अगले दिन आपका पैसा वापस आ जाता है, रिफ़ंड हो जाता है आपके अकाउंट में, जिस अकाउंट से आपका कटा होता है। अगर वापस उस दिन नहीं आता है तो फिर आप वहाँ पर एक दो दिन इंतज़ार कर सकते हैं, आपका पैसा वापस आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपको ipo अलॉट हो जाता है तो फिर आप ipo अलॉट होने के बाद जिस दिन आपका ipo लिस्टिंग रहेगा उसी डेट को, लिस्टिंग डेट को आपके पोर्टफोलियो में वो ipo शो करने लगेगा, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों।
आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर, बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि आप सब तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। धन्यवाद।